मोदी जी के सपनों में एक और सपना, bullet train, उनका ड्रीम प्रोजेक्ट bullet train. और कहां से कहां तक चलाई जा रही है? गुजरात के अहमदाबाद से लेकर महाराष्ट्र के मुंबई तक, ये इतने ही एरिया में चलाई जा रही है। और इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट क्या है? एक लाख करोड़ रुपया। और कितने लोगों के लिए है? मुश्किल से दो या तीन हजार लोगों के लिए यह bullet train चलाई जा रही है, इससे ज्यादा लोगों के लिए नहीं है। और उस रूट पर चलाई जा रही है जिस रूट पर वर्तमान समय में जो ट्रेनें चलती हैं, जितनी ट्रेनें चलती हैं, उन ट्रेनों में चालीस प्रतिशत सीट खाली रहती हैं, उस पर चलाई जा रही है। तो एक सवाल तो सीधा यही खड़ा हो जाता है कि पहले तो भाई उन्हीं को भर लो जो चालीस प्रतिशत सीटें खाली हैं, उन्हीं को भर लो, उससे रेलवे को नुकसान हो रहा है, उसी को पहले पूरा कर लो। इसके अलावा जो आप bullet train चला रहे हैं, उस train का जो किराया है वो अहमदाबाद से मुंबई जाने का जो जहाज का किराया है, हवाई जहाज का जो किराया है, उससे भी कम है, वो उससे भी ज्यादा है bullet train का किराया। तो जब किराया ज्यादा है और दूरी जो है वो प्लेन से व्यक्ति जल्दी तय कर लेगा, तो bullet train में जाएगा, ये प्लेन में जाना जो है वो करेगा। और फिर एक लाख करोड़ ये जापान से जो पैसा लिया गया है, कर्ज पे जो पैसा लिया गया है, आखिर देश को लौटाना है। और उस देश के लिए ये कर्ज लिया है आपने, चंद लोगों, चंद लोगों के लिए ये bullet train चला रहे हैं, जिस देश की करोड़ों की आबादी आज की तारीख में दो वक्त की जिसे रोटी नहीं मिलती, भूखे पेट सोती है। इस देश में लगभग चालीस करोड़ लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं मिलती। तीन लाख लोग इस देश में भूख से मर जाते हैं हर साल। दस लाख लोग इस देश में प्रदूषण से मर जाते हैं। यह देश की हालत है। उस देश में, इस देश में लगभग अस्सी करोड़ लोगों को पीने का साफ पानी नहीं मिलता। हम उस देश में bullet train चला रहे हैं और जो train की वर्तमान हमारी स्थिति है, जो रेलवे का हमारा पूरा ढांचा है, अगर ये एक लाख करोड़ रुपया उसमें लगा दिया जाता तो कहीं ज्यादा बेहतर आज हमारी जो रेलवे की स्थिति है वो हो जाती। आपने कभी देखा है? मोदी जी ने कभी देखा नहीं होगा, भाजपा के लोगों ने देखा नहीं होगा, और देखा भी होगा तो फिर यह बात मान ली जा सकती है कि आंख मीच कर वो उधर से निकल जाते हैं। कभी पैसेंजर डिब्बों की हालत देखी है? एक के ऊपर एक आदमी चढ़ रहा होता है। उन गरीबों की तरफ कभी सोचा है? पर आप क्यों सोचेंगे गरीबों का? क्योंकि आप तो अंबानी, अडानी, जो बड़े-बड़े उद्योगपति हैं, उनकी सरकार है ना, आप तो उनके लिए काम करते हैं, गरीबों के लिए तो करते नहीं। अगर जो पैसेंजर के डिब्बे हैं ये बढ़ा दिए जाते, अगर ये पैसेंजर के डिब्बों की हालत सुधार दी जाती, तो शायद गरीब जनता को, इस देश की आम जनता को, इस देश की भोली भाली जनता को, दुखी और पीड़ित जनता को कुछ राहत मिल पाती। लेकिन आप चंद लोगों को इस सुविधा का लाभ देने के लिए आप एक लाख करोड़ का, एक लाख करोड़ रुपए का बोझ भार इस देश पर डाल रहे हैं, इस देश की जनता पर डाल रहे हैं। मोदी जी सपने ऐसे देखिए जो देश हित में हो तो बेहतर होगा। अगर आप देश को बर्बाद करने के सपने देखेंगे तो यह सपना कम से कम एक अच्छे प्रधानमंत्री का तो नहीं हो सकता। हां, देश को बर्बाद करने वाले प्रधानमंत्री का हो तो हो। तो आपसे निवेदन है, ऐसे सपने मत देखिए जो देश को बर्बादी और कंगाली के करार पर आ, जगह पर ले जाएं। बस मेरा सिर्फ इतना ही कहना है और देश की जनता से कहना है कि देश की जनता भी आंख खोलकर इस सारी चीज को देखे कि जो सपने देखे हैं एक लाख करोड़ का, जिसमें बजट लेके ये बुलेट ट्रेन चला रहे हैं, उससे इस देश की पूरी की पूरी रेलवे की व्यवस्था सुधर सकती थी। अभी आपने मुंबई में देखा, मुंबई में किस तरह से हालात हुए कि जो फुट ओवर ब्रिज है बना हुआ रेलवे के ऊपर, उसमें कितने ही लोग मर गए। अगर यह व्यवस्था ठीक कर दी जाती, इसमें पैसा लगाया जाता, तो देश के हित में था बुलेट ट्रेन बनाने की बजाय। बस मेरा इतना ही कहना है, भूलना नहीं है देश की जनता को, ये सारी चीजें याद रखनी है कि प्रधानमंत्री जी के सपने से देश को कितना फायदा और कितना नुकसान हो रहा है।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।